हेलो दोस्तों, आज के Q&A के अंदर हम पांच सवाल लेंगे, जिसके अंदर जो सबसे पहला जो सवाल है कि स्विंग ट्रेडिंग किसे कहते हैं और इसको करते कैसे हैं। तो दोस्तों स्विंग ट्रेडिंग के अंदर नॉर्मली क्या होता है, मैं आपको बहुत ही आसान भाषा में समझाता हूं कि हम एक दो कोई भी अच्छे शेयर सेलेक्ट कर लेते हैं, मतलब जो हमारे पसंदीदा शेयर हैं जिनका हमें मूवमेंट पता है, मतलब वो कब अप जाता है कब डाउन जाता है, या दिन के अंदर कितना लो जाता है कितना हाई जाता है, कितने परसेंटेज जो है, कभी कोई शेयर का पैटर्न होता है कि इतने परसेंट ये हाई जाता है इतने परसेंट लो जाता है, मतलब हमें उसका चार्ट पैटर्न वगैरह पता होता है। तो अगर हमें चार्ट पैटर्न किसी भी शेयर का पता है, मतलब हम रेगुलर उसको चार्ट को देख रहे होते हैं, तो जो क्या है कि किसी भी शेयर के अंदर हम जब उसका चार्ट जो है, चार्ट इस तरह से कभी कभार बनता है, कभी अप्स एंड डाउन्स होता है, कभी इस तरह से ऊपर जाता हुआ बनता है, कभी इस तरह से नीचे जाता हुआ बनता है। तो क्या करना होता है कि जब लो आता है, कोई भी चार्ट के अंदर लो आता है, तो लो के ऊपर हम बाय कर लेते हैं किसी भी शेयर को, और फिर वापस थोड़ा बहुत हाई आता है, हाई पर उसको सेल कर देते हैं, और यही का यही पैटर्न हम वापस दोहराते रहते हैं। मतलब फिर वापस लो आता है, जब थोड़ा बहुत डिप मारता है फिर वापस थोड़े बहुत शेयर खरीद लेते हैं, फिर थोड़ा आप 4-5% ऊपर जाता है फिर वापस उसको सेल कर देते हैं। तो इस तरह का प्रोसेस हम दोहराते रहते हैं एक ही शेयर के अंदर, तो उसको बोलते हैं स्विंग ट्रेडिंग। और दोस्तों स्विंग ट्रेडिंग के अंदर जनरली क्या होता है कि 5% से लेकर 15% तक का प्रॉफिट मिल जाता है, और कभी कभार एक दिन के अंदर मिलता है, कभी कभार दो दिन के अंदर मिलता है, कभी कभार 5 दिन लग जाते हैं, कभी कभार 15 दिन लग जाते हैं, महीना लग जाता है, 2 महीने भी लग सकते हैं। मतलब जो हमारा टारगेट है वो पूरा होने में मतलब एक दिन से लेकर 2 महीने तक लग सकते हैं। और दोस्तों जनरली ये होता है कि स्विंग ट्रेडिंग के अंदर 15 दिन से लेकर एक महीने तक का टारगेट होता है, और काफ़ी लोग ऐसा करके 5% से लेकर 15% तक का प्रॉफिट आराम से कमा लेते हैं। तो बस इसमें ध्यान यही रखना है, हमें चार्ट पैटर्न्स वगैरह लगातार नोट करते रहना है। मतलब एक दो अच्छे शेयर सेलेक्ट कर लो जिसके अंदर मूवमेंट सबसे ज़्यादा होती है, और फाइनेंशियली फंडामेंटली अच्छे शेयर सेलेक्ट करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो उसके अंदर मूवमेंट देख के हम पता कर सकते हैं कि अब इसका लो आया है तब हम उसको बाय कर लेते हैं, वापस उसका हाई जाता है तब उसको सेल कर लेते हैं, फिर वापस लो आएगा तब वापस बाय करते हैं। तो इस तरह से मूवमेंट चलती रहती है, तो इसी को ही स्विंग ट्रेडिंग बोलते हैं। और फिर दोस्तों दूसरा सवाल है कि SJS enterprises का जो शेयर है वो कैसा है। तो दोस्तों मैंने आपको बताया भी था कि SJS enterprises का जो ग्रे मार्केट का प्रीमियम काफ़ी कम चल रहा था उस टाइम, और ये लिस्टिंग गेन्स के लिए नहीं था शेयर। तो SJS enterprises का जो शेयर है वो सिर्फ लॉन्ग टर्म के लिए बढ़िया है। और दोस्तों लिस्टिंग गेन्स के लिए मैंने मना भी किया था, अगर किसी को लॉन्ग टर्म में इस शेयर को रखना है तो वो अभी होल्ड करके रख सकते हैं। और ये लॉन्ग टर्म में काफ़ी अच्छा शेयर है और अपने आप में ये अकेली कंपनी है, मतलब शेयर मार्केट के अंदर जो डेकोरेटिव इंडस्ट्रीज के अंदर काम करती है वो अपने आप में ये अकेली कंपनी है। और जब इस शेयर के अंदर मूवमेंट आएगा तब मुझे लगता है काफ़ी अच्छा फायदा देगा। ये थोड़ा थोड़ा करके फायदा दे सकता है। अगर आप इसको लॉन्ग टर्म में होल्ड करना चाहते हैं तो ये ज़बरदस्त तो नहीं, मुझे लगता है थोड़ा थोड़ा आपको जरूर फायदा देगा। और मुझे लगता है जिसने आईपीओ ले भी लिया है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप इसको एवरेज कर सकते हैं। ये फाइनेंशियली फंडामेंटली अच्छी कंपनी है। और फिर दोस्तों तीसरा सवाल है कि सैफायर फूड्स का जो आईपीओ आया था उसका शेयर अभी कैसा है। तो जो सैफायर फूड्स का जो शेयर है वो देवयानी इंटरनेशनल जैसा ही परफॉर्मेंस करेगा। उसका कारण ये है कि दोनों ही सेम बिजनेस है दोनों का ही, और जो दोनों के पास फ्रेंचाइजी है दोनों के पास ही सेम है, मतलब जो पिज्जा हट की फ्रेंचाइजी है, केएफसी की फ्रेंचाइजी दोनों के पास ही सेम है, तो दोनों का बिजनेस सेम है, तो दोनों का परफॉर्मेंस जो होने वाला है, मतलब शेयर का परफॉर्मेंस भी सेम ही होने वाला है। और दोस्तों अगर कंपेयर करें सैफायर फूड्स और देवयानी इंटरनेशनल को, तो देवयानी इंटरनेशनल थोड़ी ज्यादा मजबूत नजर आ रही है रेवेन्यू के मामले में भी और बिजनेस के मामले में भी। और दोस्तों अगर क्यूएसआर रेस्टोरेंट चेन के अंदर आप कोई शेयर सेलेक्ट करना चाहते हैं तो मुझे लगता है इन दोनों शेयर से अच्छा है जुबिलिएंट फूड, और सेकंड नंबर पर मैं देवयानी इंटरनेशनल को लेना चाहूंगा। बाकी अगर सैफायर फूड्स आपके पास है तो मुझे लगता है कोई टेंशन लेने वाली ज्यादा बात नहीं है। ये परफॉर्मेंस जो करेगा, जो देवयानी इंटरनेशनल जैसा परफॉर्मेंस कर रहा है उस हिसाब से ये परफॉर्मेंस करेगा। फिर दोस्तों एप्टस वैल्यू हाउसिंग फाइनेंस का आईपीओ जिन जिन लोगों को लगा था तो उनके शेयर उनके पास पड़े हैं, ये अभी तक चढ़ा नहीं है, मतलब अभी घाटा दे रहा है। तो दोस्तों एप्टस वैल्यू का जो शेयर है वो फाइनेंशियली फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर है और ये मुझे लगता है जब इसके अंदर मूवमेंट पकड़ेगा तब ये शेयर आपको काफी फायदा देगा। और दोस्तों इसके अंदर एफ आई आईज मतलब फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं, उनकी होल्डिंग भी अच्छी है और इस महीने जो है म्यूचुअल फंड की होल्डिंग भी इसकी बड़ी है। तो एप्टस का जो शेयर है फाइनेंशियली फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग शेयर है और मुझे लगता है आपको कोई ज़्यादा टेंशन लेने वाली बात नहीं है, क्योंकि ये अच्छी कंपनी है तो धीरे धीरे आपको जरूर ही फायदा देगी। और बाकी अभी आप ये कर सकते हैं, आप शेयर को लेकर एवरेज कर सकते हैं। और फिर दोस्तों पांचवा सवाल ये है कि जो हम एक ही Pan Card पर एक से ज्यादा Demat अकाउंट खोल सकते हैं, तो दोस्तों उसका जवाब है हाँ, आप खोल सकते हैं एक Pan Card पर एक से ज्यादा Demat अकाउंट। मतलब आपका अकाउंट अगर Zeordha में है, अपस्टॉक्स में है, Angel Broking में है तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, आप खोल सकते हैं। और दोस्तों जब भी आप आईपीओ अप्लाई करें तो एक ही Demat अकाउंट से करें, मतलब अगर आपने Zeordha से किया है तो फिर दूसरे से ना करें, मतलब एक Pan Card पर एक ही डीमेट से आपका जो एप्लीकेशन जानी चाहिए आईपीओ की, वरना रिजेक्ट हो जाएगा। और बाकी आप चाहे जितने Demat अकाउंट खोल सकते हैं Pan Card से। तो दोस्तों आज के Q&A के अंदर इतना ही। मुझे लगता है आपके सवाल काफी हद तक क्लियर हो गए होंगे। और भी आपके कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट करके बताएं, हम नेक्स्ट Q&A के अंदर इसके सवाल ले लेंगे। तो दोस्तों हमारा वीडियो, हमारी जानकारी अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करें। और दोस्तों अगर आपको नोटिफिकेशन नहीं मिल रहा है तो आप हमारे Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियोस के अंदर।